अस्सलाम वालेकुम, Spice khana with Nazia में आपका welcome है।
सब
सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन दबा दीजिए, जिससे मेरे आने वाली हर एक वीडियो आप फ्री में देख पाएंगे।
के
आज मैं बनाने जा रही हूँ RESTAURANT STYLE CHIKEN GRAVY, जो कि बहुत पसंद किया जाता है हर एक रेस्टोरेंट में। इसकी ग्रेवी चिकन के साथ बहुत ही टेस्टी होती है, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। जान लेते हैं कि हमें किन किन सामानों की ज़रूरत पड़ेगी। पाँच से छः पीस खड़े लाल मिर्च ली हूँ, आठ से दस पीस काजू ली हूँ। इसे हमें रोस्ट कर लेना है हल्का सा, इसकी नमी चली जाए। गरम पैन में इसे चलाते रहना है जिससे ये ड्राई हो जाए, इसकी नमी बाहर निकल जाए और इसे हमें ग्राइंड कर लेना है। अब हमें इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लेना है। इसका एक पाउडर बना लेना है। इस तरह से हमें बना लेना है। इसी पाउडर में हमें दो मीडियम साइज़ के टमाटो देना है कटे हुए और इसका एक पेस्ट बना लेना है। ग्राइंड होकर इस तरह का ये पेस्ट बन चुका है। बाद में हमें चिकन में इसे ऐड करना है। यहाँ हाफ के जी चिकन ली हूँ। चिकन को मैं अच्छे से वॉश कर ली हूँ। गरम पैन में हमें हाफ कप तेल देना है। तेल को गरम होने देते हैं। इसी गरम तेल में मीडियम साइज़ के दो चॉपर किए हुए प्याज देना है। इसी चॉपर किए हुए प्याज को हमें चार से पाँच मिनट फ्राई करना है। इतना फ्राई करना है कि इसका कलर लाइट ब्राउन हो जाए। अब इसमें एक चम्मच अदरक का पेस्ट और एक चम्मच लहसुन का पेस्ट हमें देना है और इसे दो से तीन मिनट फ्राई कर लेना है। और इसमें हाफ चम्मच हल्दी पाउडर देना है, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर देना है, दो चम्मच धनिया पाउडर देना है। अब इन सारे मसालों के साथ हमें दो से तीन मिनट इसे भून लेना है। इन मसालों में थोड़ा सा पानी हमें ऐड करना है और इसे अच्छे से मिक्स कर देना है और चिकन के सारे पीस हमें इसमें दे देना है। सारे चिकन हमें देकर इसे पाँच मिनट फ्राई कर लेना है, भूंज लेना है अच्छे से। चिकन को सारे मसाले के साथ अच्छे से भूंज लेना है जिससे चिकन का टेस्ट बढ़ जाए। एक चम्मच हमें इसमें नमक भी ऐड करना है। आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। काजू, मिर्च और टमाटो का जो पेस्ट बनाई हूँ उसे हमें दे देना है इसमें। इसे भी दो से तीन मिनट फ्राई कर लेना है जिससे कि चिकन में ये अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए ये तेल भी छोड़ने लगा है। अब इसमें दो कप के अंदाज में हमें पानी ऐड करना है और इसे मिक्स करके मीडियम फ्लेम पर हमें पंद्रह मिनट ढक कर पका लेना है। पंद्रह मिनट हो चुका है तो इसे देख लेते हैं एक बार।
लगभग ये हो चुका है। अब इसमें क्रश किए हुए हमें कसूरी मेथी ऐड करना है, जिससे कि इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा। एक चम्मच के अंदाज में हमें इसमें कसूरी मेथी देना है और इसे एक से दो मिनट पका लेना है। ये बनकर रेडी हो चुका है। तो देखिए ये चिकन हमारा बनकर कितना अच्छा सा रेडी हो गया है। कलर भी बहुत प्यारा आया है और सारे तेल ऊपर आ गए, मसाला और ग्रेवी इसकी बहुत ही अच्छी बनकर रेडी हुई है। तो एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करें।